अगर आप भी फालूदा वाली ये सेवइयाँ घर पे बनाना चाहते हैं, बिल्कुल आसान तरीके से, सिर्फ एक ही चीज़ लगेगी इसको बनाने के लिए, आप इसे झटपट तैयार कर सकते हैं और ये बाहर के सेव से घर के बने हुए बहुत अच्छे लगते हैं। इन्हें बनाने के लिए हमें एक बर्तन में बर्फ़ ले लेना है ढेर सारा और इसमें पानी डाल के रख देना है। ये काम आपको पहले ही कर लेना है क्योंकि बाद का जो प्रोसेस है उसके बाद हमें टाइम नहीं मिल पाएगा और ये काम पहले ही होना ज़रूरी है। साथ ही में एक पाइपिंग बैग तैयार कर लेते हैं, जैसे कि एक मग के अंदर मैंने एक पाइपिंग बैग को सेट करके पहले ही रख दिया है, ये भी आप पहले ही कर लें। पाइपिंग बैग नहीं है तो दूध का, दूध की थैली भी ले सकते हैं, उसे काट के इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद हमें यहाँ पे कॉर्नफ्लोर लेना है आधा कप, यही मेन चीज़ है इस रेसिपी को तैयार करने के लिए। उसके बाद हमें आधा कप कॉर्नफ्लोर में नाप से पानी डाल देना है, डेढ़ कप जितना। ये देखिए डेढ़ कप हमने इसमें पानी डाल दिया आधा कप कॉर्नफ्लोर में और अच्छे से मिक्स कर लेना है। अगर आप इसे मीठे वाले बनाना चाहते हैं तो इसमें पाउडर शुगर डाल सकते हैं थोड़ी सी, और अच्छे से पहले कॉर्नफ्लोर को मिक्स कर लेना है, एक घोल तैयार कर लेना है पतला सा। अब ये जो घोल है हमें पकाना होगा, उसके बाद हम इसके लच्छे तैयार करेंगे। तो सीधा इसे हम पैन में डाल देते हैं। अभी मैंने गैस को ऑन नहीं करा है, पहले आप ये बैटर सारा डाल लें। सारा ये हमने घोल डाल दिया है और गैस को ऑन कर दिया है, लेकिन गैस को आपको हाई बिल्कुल नहीं करना है, लो ही रखना है और इसे लगातार चलाते रहना है। दो से तीन मिनट लगेंगे इस प्रोसेस को करने में, लेकिन आपको गैस को लो ही रखना है पूरे टाइम और पूरे टाइम ही आपको चलाते रहना है। अगर आप इसे चलाएंगे नहीं तो इसमें गट्ठे पड़ जाएंगे, इसमें बहुत ही लम्स पड़ जाएंगे और ये बिल्कुल भी स्मूथ नहीं बनेगा। ये देखिए, देखते ही देखते आपकी आंखों के सामने इसका टेक्सचर देखिए कितना चेंज हो चुका है, बिल्कुल ये क्रीमी सा हो गया है और ये देखिए कितना थिक भी हो गया है। पानी बिल्कुल रिड्यूस हो चुका है इसमें से और ये देखिए कितना क्रीमिश सा हो गया है ये, इसका टेक्सचर तुरंत ही बदल जाता है। आपको इसको अभी लगातार चलाते रहना है, दो तीन मिनट के लिए इसे पकाना है। ध्यान रखें गैस को आपको लो ही रखना है। अभी ये बिल्कुल तैयार है, जैसे वैक्स होती है ना, मोम होती है, बिल्कुल वैसा हो चुका है ये। इसके बाद इस पाइपिंग बैग में इसे आपको भर लेना है। ठंडा होने का इंतज़ार नहीं करें, इसे आप गरम-गरम ही बनाना शुरू करें क्योंकि गरम-गरम में ही हमें बनाना होगा, नहीं तो ये सेट हो जाता है या जम जाएगा। इसके बाद ये जो पाइपिंग बैग है इसे निकाल लेते हैं और इसे इकट्ठा कर लेते हैं अच्छे से। इकट्ठा करने के बाद आप इसके बैक साइड में रबर बैंड लगा दें ताकि हम इसे ईजिली हैंडल कर पाएँ। अभी आगे से आप काटे नहीं, आगे से बाद में काटें, अच्छे से सेट कर लें, रबर बैंड लगा दें और फिर आगे से काट के इसके हम लच्छे बनाना शुरू करते हैं। ये सेवइयाँ बनाने के लिए आपको किसी तरह की कोई मशीन वगैरह भी नहीं चाहिए, आप इसे ईजिली इस तरह से बना पाएंगे। आप इस ठंडे पानी में इस तरह से सेवइयाँ तैयार कर लें प्रेस करते हुए। अभी ये काफ़ी गर्म है तो इसलिए मुझे थोड़ी सी प्रेस करने में प्रॉब्लम हो रही थी, तो आप कोई भी कपड़ा ले सकते हैं और कपड़ा पकड़ के इस तरह से बना सकते हैं प्रेस करते हुए। ये काम आपको गरम-गरम में और इमीडिएटली करना होता है। ये देखिए मैंने इन्हें बना लिया है। अब आप इन्हें सेट हो जाने दें, कम से कम दस मिनट के लिए इस चिल्ड पानी में रखा रहने दें। आप इसे उठा के फ्रीजर में भी रख सकते हैं, ये जल्दी सेट हो जाएंगी।
दस मिनट बाद मैं आपको दिखा रही हूँ, लच्छे हमारे बिल्कुल तैयार है। जिस तरह से आप पाइपिंग बैग को कट करेंगे, मोटा काटेंगे तो मोटे लच्छे निकलेंगे, पतला काटेंगे तो पतले निकलेंगे, या मीडियम कट चाहते हैं तो मीडियम काटें। तो वो उसके ऊपर आप पाइपिंग बैग को कैसे काट रहे हैं आगे से। तो ये देखिए हमारे लच्छे तैयार हो चुके हैं और ये बहुत ही परफेक्ट बने हैं, बिल्कुल फ्रेश हैं और खाने में और भी ज़्यादा अच्छे लगेंगे। आप इन्हें फ़लूदा में या किसी भी रेसिपी में इस्तेमाल करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें।